Hello and welcome back. Previous video के अंदर जो है हमने supervised learning के बारे में डिस्कस किया था और उसको इस example के साथ समझा था कि किस तरीके से हमारी supervised learning वर्क करती है और कौन-कौन से उसके प्रोसेसेस है जो ड्यूरिंग द ट्रेनिंग या फिर टेस्टिंग फेज हम supervised learning में डिस्कस करते हैं। और इस वीडियो के अंदर जो है हम unsupervised learning के सारे कॉन्सेप्ट समझेंगे और एक example के साथ जो है उसको रियल लाइफ से रिलेट करेंगे कि किस तरीके से machine learning के अंदर हम किस पोजीशन में या फिर कहाँ पे जो है हमें machine learning की unsupervised learning टेक्निक का यूज़ करना चाहिए। सो unsupervised learning जो है बेसिकली ये आपका एक कंप्यूटर प्रोग्राम होता है या फिर मैं बोल सकता हूँ एक एल्गोरिदम होती है जिसको जो है हम अनलेबल्ड डेटा सेट पे ट्रेन करते हैं। अब अनलेबल्ड डेटा सेट क्या होता है, इसका मीनिंग है जिसके अंदर हमें आउटपुट प्रोवाइड नहीं किया जाता ट्रेनिंग के समय, यानी जिस टाइम पे हम हमारी मशीन को ट्रेन करते हैं उस टाइम पे जो हम डेटा सेट उसको प्रोवाइड करेंगे वो जो है अनलेबल्ड होगा, मीनिंग उसके अंदर सिर्फ इनपुट डेटा होगा, यानी कि एक नॉर्मल डेटा होगा जिसके अंदर हम आउटपुट उसको नहीं प्रोवाइड करेंगे। जिस तरीके से supervised learning के अंदर हम हमारी मशीन को लेबल्ड डेटा सेट देते थे, यानी कि उसके अंदर इनपुट भी होता था और आउटपुट भी होता था, बट unsupervised learning के अंदर हम अनलेबल्ड डेटा सेट मशीन को प्रोवाइड करते हैं जिसके अंदर आउटपुट डेटा हम प्रोवाइड नहीं करते। तो ये जो है एक यूनिकनेस है हमारी unsupervised learning की, और इससे हमें ये भी पता चलता है कि अगर हमारे पास किसी डेटा सेट के अंदर अनलेबल्ड डेटा है, यानी कि आउटपुट नहीं है, सिर्फ इनपुट कॉलम है, तो हमें वहाँ पे unsupervised learning टेक्निक का यूज़ करना है। अब जब हम हमारी मशीन को अनलेबल्ड डेटा सेट प्रोवाइड करेंगे तो हमारी मशीन जो है, हमारी एल्गोरिदम जो है, उसके अंदर से पैटर्न्स को फाइंड आउट करेगी और उस डेटा के रिलेशनशिप को फाइंड आउट करेगी ऑन इट्स ओन, यानी कि हमारी unsupervised learning टेक्निक जो होगी उसके अंदर हमारी मशीन ऑटोमेटिकली जो है पैटर्न्स को और डेटा के रिलेशनशिप को फाइंड आउट करेगी खुद से, यानी कि प्रोग्रामर को जो है रिलेशनशिप डेवलप करने की ज़रूरत नहीं है, मशीन जो है ऑटोमेटिकली ये हमारा वर्क करेगी। जो हमारा मशीन का unsupervised learning algorithm का प्रोग्राम है वो डेटा को एक्सप्लोर करता है, उसमें से पैटर्न्स फाइंड आउट करता है और सिमिलर पैटर्न्स का जो भी डेटा होगा उनको क्लस्टर में डिवाइड कर देता है या फिर ग्रुप्स में डिवाइड कर देता है। अब ये बिल्कुल उस तरीके से है कि जैसे एक न्यू पर्सन जो है एक न्यू सिटी में जो है विदाउट ए मैप और गाइड जो है वो उस सिटी को एक्सप्लोर कर रहा हो। अब ये example मैंने यहाँ पे क्यों लिया, अब जिस तरीके से एक नया पर्सन किसी नई सिटी में जाता है और उसके पास कोई भी मैप या गाइडेंस नहीं है तो वो क्या करेगा, खुद उस सिटी को एक्सप्लोर करेगा और खुद ही जो है वहाँ से लर्निंग्स सीखते हुए जो है आगे बढ़ेगा एंड then उसको पता चल जाएगा कि मैं इस स्ट्रीट में या फिर इस एरिया में वॉक इन कर चुका हूँ, मूव कर चुका हूँ या नहीं, और मैं सही जा रहा हूँ या नहीं, इसको जो है जस्ट एक्सप्लोर करने के बाद ही पता चलेगा। तो इस तरीके से जो है हमारी Unsupervised learning भी वर्क करती है, क्योंकि हम जब मशीन को डेटा प्रोवाइड करते हैं तो हमारी मशीन को नहीं पता होता कि क्या हमारा डेटा जो है वो पैटर्न्स के साथ है या नहीं है, उसमें रिलेशनशिप है या नहीं है। तो हमारी मशीन जस्ट उस डेटा को एक्सप्लोर करती है, पैटर्न्स को फाइंड आउट करती है और सिमिलैरिटीज़ के बेस पे जो है वो हमारे क्लस्टर्स को डिवाइड कर देती है। अब इसका example यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे लेफ्ट साइड में जो है हमारा इनपुट रो डेटा है, जैसा कि हमने supervised learning में भी प्रोवाइड किया था। अभी इनपुट रो डेटा देखेंगे आप। अब यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पे सिर्फ इमेजेस हैं डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स की, यहाँ पे नेम मेंशन नहीं है। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे जो है supervised learning के अंदर हमने एप्पल नाम का जो है आउटपुट वहाँ पे प्रोवाइड किया था, बट unsupervised learning के अंदर जो है हमने यहाँ पे आउटपुट नहीं प्रोवाइड किया, हमने सिर्फ इमेजेस प्रोवाइड की हमारी मशीन को। अब मशीन का जो इंटरप्रिटेशन प्रोसेस है वो यहाँ पे चालू होगा। Then हमारे मॉडल की यानी कि machine learning प्रोग्राम का ट्रेनिंग फेज स्टार्ट होगा, जिसमें एल्गोरिदम हम इम्प्लीमेंट करेंगे unsupervised learning. और जब वो एल्गोरिदम प्रोसेस हो जाएगी उसके बाद जो है हमारी machine learning जो है ऑटोमेटिकली आप देखेंगे आउटपुट में उसने क्या कर दिया, यहाँ पे क्लस्टर्स डिवाइड कर दिया, एप्पल का क्लस्टर्स अलग, बनाना का क्लस्टर अलग और मैंगो का क्लस्टर अलग। तो इस तरीके से Unsupervised learning का यूज़ उन जगह पे होता है जहाँ पे हमें आउटपुट नहीं पता होता, यानी कि हमारे पास अनलेबल्ड डेटा होता है। तो ये इसका एक बेसिक सा example था। हम इनपुट रो डेटा देंगे विदाउट आउटपुट। अब यहाँ पे इनपुट रो डेटा में तीन इमेजेस थी हमारी, एप्पल की, बनाना की और मैंगो की। अब जब हमने इस डेटा को हमारी machine learning algorithm में इंप्लीमेंट किया, स्पेसिफिकली unsupervised learning algorithm में इंप्लीमेंट किया, तो हमारी मशीन ने जो है ऑटोमेटिकली तीन क्लस्टर्स बना दिए based on the pattern of data कि ये एप्पल की क्लस्टर है, ये बनाना का क्लस्टर है और ये मैंगो का क्लस्टर है। अब क्लस्टर्स को जो है हम क्लासेस के नेम से भी जानते हैं। तो ये जो है पूरा कंप्लीट प्रोसेस होता है हमारा Unsupervised learning का। नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है अब हम रीइंफोर्समेंट लर्निंग के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you.